Hello students, welcome back to Prabha law classes. हम CURRENT CASE LAW की एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं इस लेक्चर के थ्रू, जिसमें हम डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे जो सुप्रीम कोर्ट के डिसीजंस हैं उनको अच्छे से सिस्टमेटिकली स्टडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा case Ramanand Nandlal Bharti versus state of Uttar Pradesh का है, जो अभी हाल में तेरह अक्टूबर को कोर्ट ने डिसाइड किया। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसे व्यक्ति को एक्विटल कर दिया, यानी कि बरी कर दिया, जिसने अपनी पत्नी और चार बच्चों की हत्या की थी, जबकि सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट ने उसे मृत्युदंड की सजा सुनाई थी। यहाँ पे जो सीजेआई हैं हमारे U U Lalit, justice S Ravindra Bhat and justice J B Pardiwala ने ये टिप्पणी भी की कि उन्हें बिल्कुल भी निराशा या झिझक नहीं हो रही है, ये कहते हुए कि इतनी लापरवाही से जो जांच है, इंक्वायरी है, वो की गई है। देखिए, अगर मैं इस केस के फैक्ट की बात करूं, तथ्य की बात करूं, तो ग्राम बसडीहा स्थित रामानंद उर्फ नंदलाल भारती ने जब उनकी पत्नी और चारों बच्चे घर में सो रहे थे, एक धारदार हथियार से उन्हें पांचों को मौत के घाट उतार दिया। अभियोजन पक्ष के अनुसार जो अपराध के पीछे मकसद था आरोपी का, वो था एक विवाहित महिला के साथ उसके अवैध संबंध होना। यहाँ पर जो ट्रायल कोर्ट थे उन्होंने सर्कमस्टांसेस एविडेंसेस के बिहाफ पर आरोपी को मृत्युदंड की सजा सुनाई, जिसकी पुष्टि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने की। देखिए, जब भी सेशन कोर्ट किसी व्यक्ति को मृत्युदंड की सजा सुनाता है तो उस डेथ सेंटेंस की पुष्टि करनी होती है हाई कोर्ट को, जिसमें section 366 of CrPC criminal procedure code में वो प्रेजेंट करता है हाई कोर्ट में, और सेक्शन 368 में जाकर के जो हाई कोर्ट है उसमें अपनी पुष्टि करता है। देखिए, इस केस में अगर मैं एविडेंसेस की बात करूं तो यहाँ पर कोई भी डायरेक्ट एविडेंस नहीं था जिसके बिहाफ पे रामानंद को मृत्युदंड की सजा सुनाई गई थी। यहाँ पे मात्र परिस्थितिजन्य साक्ष्य के आधार पर ही उन्हें सजा सुनाई गई थी। यहाँ पे जो भी परिस्थितिजन्य साक्ष्य एकत्रित हुए उसमें से जो आरोपी अपील करता था उसके ने उसके कहने पर अपराध के हथियार और खून से सने कपड़ों की खोज की गई थी। दूसरा, अभियोजन पक्ष के दो गवाहों के सामने, ठीक है, कोई स्वतंत्र गवाह नहीं थे, वो अभियोजन पक्ष के गवाह थे, उनके समक्ष आरोपी अपीलकर्ता की अतिरिक्त न्यायिक स्वीकारोक्ति करवाई थी। ठीक है, यानी कि जो भी न्यायिक स्वीकारोक्ति कराई थी वो किसी अलग जो स्वतंत्र गवाह जिसे कहते हैं कि वो ना तो अभियोजन पक्ष के हों, ना ही वो आपके एक्यूज्ड के पक्ष के हों, तो ऐसे व्यक्ति जिनका दोनों में कोई मैटर ही ना हो, उनके सामने ना करवाते हुए जो अभियोजन पक्ष के थे उनके दो गवाहों के सामने वो न्यायिक स्वीकारोक्ति करवाई थी। दूसरी चीज, अपराध करने का मजबूत मकसद उन्होंने ये बताया कि जो आपका आरोपी था उसके किसी अन्य विवाहित महिला के साथ संबंध थे। नेक्स्ट आपका जो आरोपी अपील करता था उसने गलत स्पष्टीकरण दिया और उसका जो आचरण था वो अप्राकृतिक था, यानी कि नेचुरल नहीं था, वो नेचुरल व्यक्ति की तरह बिहेव नहीं कर रहा था। यही सारी चीजें थी, परिस्थितियाँ थी जिसके बिहाफ पे उस व्यक्ति को क्या किया गया था, मृत्युदंड की सजा सुनाई गई थी। यहाँ पे कोर्ट ने ये कहा कि रिकॉर्ड पर जो भी मौजूद आरोपित साक्ष्य हैं वो किसी भी टुकड़े को आरोप के खिलाफ परिस्थिति जन्य साक्ष्य के रूप में नहीं माना जा सकता कि इन्हीं अगर परिस्थिति जन्यों के जो परिस्थिति जन्य साक्ष्य हैं, यानी कि सर्कमस्टांसेस जो एविडेंसेस की जो भी टुकड़ी रिकॉर्ड में मौजूद थी, यानी कि जो उन्होंने रिकॉर्ड में मेंशन की थी, वो काफी नहीं थी उस व्यक्ति को आरोपी साबित करने के लिए, जब तक ठोस, विश्वसनीय या स्पष्ट कोई सबूत नहीं हो। दूसरी चीज आगे उन्होंने कहा कि साक्ष्य के आधार पर आरोप उचित संदेह से परे साबित नहीं है, आरोपी को दोषी ठहराने या दंडित करने का सवाल ही नहीं उठता। यानी कि जब जो साक्ष्य है ना तो वो ठोस हैं, जो परिस्थितिजन्य साक्ष्य भी हैं वो ना तो ठोस हैं, ना ही वो स्पष्टीकरण स्पष्ट कहीं उनमें स्पष्टता दिख रही है, ना ही वो विश्वसनीय प्रतीत हो रहे हैं, ना ही वो इस तरह के हैं कि उनको एक्सेप्ट किया जा सके। तो सिर्फ मात्र इस वे मतलब उचित संदेह से परे अगर हम किसी व्यक्ति को दोषी ठहराए हैं या दंडित करे जा रहे हैं तो इसका तो सवाल ही नहीं उठता। आगे कोर्ट ने कहा कि एक आरोपी केवल परिस्थितिजन्य साक्ष्य पर दोषी नहीं ठहराया जा सकता कि अपराध भीषण है, हम मान रहे हैं कि अपराध भीषण है और ऐसा अपराध हुआ है जो मानव विवेक को हिला देता है, लेकिन यहाँ पर एक आरोपी केवल कानूनी साक्ष्य पर दोषी ठहराया जा सकता है, ना कि परिस्थितिजन्य साक्ष्य। और परिस्थितिजन्य साक्ष्य भी अगर हैं तो आपके ठोस तो हों उसमें। आपने क्या किया है कि जो न्यायिक स्वीकारोक्ति करवाई है वो भी आपने अभियोजन पक्ष के गवाहों के सामने करवाई है, यहाँ पे भी हमें बायसनेस दिखाई दे रही है। तो ये क्या, किस तरह की ये इंक्वायरी हुई है, ये की गई है। आगे कोर्ट ने कहा कि हम ये बात पहले भी कह चुके हैं कि सच हो सकता है और सच होना चाहिए कि बीच यात्रा करने के लिए एक लंबी दूरी होती है। यानी कि आप कह रहे हो कि सच हो सकता है, लेकिन सच हो सकता है लेकिन सच होना चाहिए, ये नहीं आप कह रहे हो। तो यहाँ पर क्या है कि जो भी आपने आपने सर्कमस्टेंसेस एविडेंसेस आपने पेश किए हैं वो सच हो सकते हैं, लेकिन कोई ये नहीं कह सकता कि उन्हें सच होना चाहिए। तो इन के बीच की बहुत लंबी दूरी है जो इस केस के जो भी एविडेंसेस दिए गए हैं वो इन दूरी को पूरा नहीं कर पा रहे हैं। आगे कोर्ट ने कहा, अभियोजन द्वारा स्पष्ट और ठोस अभ्युदय यानी कि संदेह से परे या विश्वसनीय साक्ष्य द्वारा कवर किया जाना चाहिए, इससे पहले कि अभियुक्त की दोष सिद्धि की जाए। यानी कि जो भी साक्ष्य पेश किए गए हैं अभियोजन द्वारा, उनको स्पष्ट कर ली, वो देख लें कि वो ठोस भी है या नहीं है, ये उन पे कोई संदेह तो नहीं है, विश्वसनीय भी है या नहीं है। इन सब चीजों को ध्यान देने के बाद ही किसी अभियुक्त को क्या किया जाना चाहिए, दोष सिद्ध किया जाना चाहिए। आगे कोर्ट ने टिप्पणी करते हुए कहा कि अगर कोई व्यक्ति आर्थिक रूप से सक्षम नहीं है कि वो अपना वकील कर सके, तो वहाँ पे नॉर्मल सी बात है कि ये प्रोविजन है कि राज्य का कर्तव्य बनता है कि वो उसे कानूनी सहायता उपलब्ध करवाएँ। तो यहाँ पे कानूनी सहायता का मतलब नाम मात्र का वकील दे देना नहीं होता है, एक ऐसे वकील की नियुक्ति करनी होती है जो उसका बचाव अच्छे से कर सके। ठीक है, आगे कोर्ट ने कहा कि वकील का प्रावधान ऐसे का होना चाहिए, यानी कि ऐसा वकील होना चाहिए जो अभियुक्त को सर्वोत्तम क्षमताओं के लिए पूरी लगन से बचाव करे। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ फॉर्मेलिटीज के लिए ही अपॉइंट किया गया हो। निर्धनता, आगे कहा कोर्ट ने, निर्धनता कभी निष्पक्ष सुनवाई या समान न्याय से इनकार करने का आधार ही नहीं हो सकती। यानी कि अगर कोई गरीब है तो आप उसको वैसा ही वकील उठा करके दे देंगे। आप कम से कम ऐसा वकील आपको देना चाहिए था जो इस तरह के कई मामलों में उसको एक्सपीरियंसड हो, जिससे वो उसका पक्ष अच्छे से रख पाए। ऐसे अनुभव जो वकील हैं, अनुभवी वकील, उनकी नियुक्ति करनी चाहिए थी जिन्होंने ऐसे पूरे मामलों की पैरवी की हो। आपने ऐसा क्या है, कल के दिन के आए हुए वकील हैं, आपने उठा के दे दिया, उन वो रिप्रेजेंट ही नहीं कर पा रहे हैं। मतलब इतने सामने से सीधे सा केस था कि जो भी एविडेंसेस थे, ऐसे स्ट्रॉन्ग एविडेंस उसके अगेंस्ट नहीं था, तब भी उस व्यक्ति को यहाँ तक नौबत आ गई कि वो सुप्रीम कोर्ट तक आ गया है सिर्फ इसी बिहाफ पे कि उसको बचाव नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे कहा कि ये तो सामने से देखने वाली चीज है, तो यहाँ पे राज्य को, यहाँ पे राज्य के कर्तव्य के ऊपर टिप्पणी की सुप्रीम कोर्ट ने। तो इस मामले में एट लास्ट सुप्रीम कोर्ट ने सारी चीजों को देखते हुए और ये कहते हुए कि जो भी सर्कमस्टांसेस एविडेंसेस हैं वो वीक हैं और उनके बिहाफ पे किसी व्यक्ति को मृत्युदंड की सजा नहीं सुनाई जा सकती, तो इस केस में उन्होंने उन्हें बरी कर दिया। तो ये था आज का हमारा केस। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। And at last thanks for watching, take care, bye bye.